मनिहारी की दक्षिनी काटा कोश पंचायत के अलिनगर दियारा में पाड से तबाही गंगा नदी के पानी ने मनिहारी अंचल के कई पंचायतों में तबाही मचा दिया है दक्षिनी काटा कोश पंचायत के अलिनगर दियारा की हालत खराब है इस गाउं में लगभग 1200 से अधिक परिवार बार से प्रभावित हैं पंचायत के सब ही सड़क पर बार का पानी बह रहा है लोग माल जाल के साथ उचे स्थल पर शरण लेने पहुँच रहे हैं अलिनगर के मुख्याव और सदसे राजेश कुमार भगत के अलावा सेकडों लोगों ने बताया कि एक सब्ता से बार की समस्या उत्पन हुई है तब से आज तक कोई भी सरकारी रहनुमा हाल जानने नहीं पहुँचा है जहां इस्तिती बहुत जो है तो गंभीर है बार का लगभग जो है दस रोज से हम लोग जो बार में घिर हुई है सभी ने बताया कि दियारा एक छोटी पंचायत होने के कारण प्रशासन के नजर में यहां के लोगों की कोई कीमत नहीं है प्रशास्तिक महकमे ने दियारा मानकर यहां के लोगों को राम भरो से छोड़ दिया है लोगों का जीना मुश्किल हो गया है कई लोग जान हथेली पर रखकर उची जगह पर शरण लेने को मजबूर है यहां पानी का बहुत ही गंबीर इस्थिति है आज हम लोग 15 से 20 दिन से डूबे विये हैं यहां पर और अभी तक सरकार के तरफ से और हमारे जो जन परती निदीक के तरफ से कोई भी सुविदा उपलब्द नहीं है और यहां सभी के घर आंगान में पानी हो चुका है पूरी तरह सभी का चुला डूब चुका है सब सड़ा कुड़क में सड़ा लेकर के गाहवासी किसी तरह गुजर बसर कर रहे हैं कोई भी पतादेकारी जो सरकारी पतादेकारी है किसी तरह का हम लोगों कोनो सुविदा नहीं है पंचायत की मुख्या शरिफूल और धोनी पसंस हविबूर रह्मान आदी ने ग्रामिन से मिलकर सहायता उपलप्त कराने का भरोसा दिलाया है उख्या ने नाव परिच्वालन कराने का आगरह किया है मनिहारी छेत्र का दक्षिनी काटा कोस में कुल 19 वाड परते हैं जो कि सभी वाडों में पानी घुश चुका है बार काल तक्रिबन दस दिनों से और यहां का हाल बहुत खराब इस्तिती बना हुआ है और यहां सबसे बड़ी समस्या है नाव का जो कि अगर किसी का तबियत खराब होता है तो यहां से जाने का कोई साधन नहीं है इसके लावा लोगों की मांग है कि तक काल सूखा राशन ना वतरिपाल का परिचालन शुरू कराए जाए जल्द से जल्द राहत शिविर की भी सुविदा उपलप्त कराए जाए ताजीम हुसेन टाइम्स नीज मनिहारी